फ्लू से निपटने के लिए योजना बनाई है, ये जानकारी पीएम की तरफ से दी गई। साथ ही साथ उन्होंने बर्ड फ्लू को लेकर अफवाहें ना फैलें इसको लेकर भी कहा है और साथ ही साथ गाइडलाइंस का पालन करने की बात कही। जिन राज्यों में बर्ड फ्लू नहीं है वहां पर भी अलर्ट पर रहें, बर्ड फ्लू पर सावधानी बरतें लोग, ये उन लोगों से अपील की गई है पीएम की तरफ से। बता दें कि कई राज्यों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हो चुकी है, जिसको लेकर पीएम मोदी ने लोगों से अपील की है कि लोगों में अफवाहें ना फैले, इस पर ध्यान रखा जाए और साथ ही साथ बर्ड फ्लू को लेकर एकजुट प्रयास से ही मदद मिलेगी, ये पीएम की तरफ से कहा गया। बड़ी और अहम जानकारी पीएम के संबोधन से जुड़ी बड़ी बातें हम आपको बता रहे हैं। जिन राज्यों में बर्ड फ्लू की पुष्टि नहीं हुई है वहां पर भी एहतियात बरती जाए, ये पीएम की तरफ से कहा गया है। साथ ही साथ ये कहा गया है कि जो इसको लेकर गाइडलाइंस के पालन की बात कही गई है, लोग उसका तरीके से सही तरीके से पालन करें ताकि जो बर्ड फ्लू की समस्या है वो और ना बढ़े। बर्ड फ्लू से निपटने के लिए जो है कई गाइडलाइंस का जो है उनके पालन की बात कही गई है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि बर्ड फ्लू को लेकर अफवाहें ना फैलें। जिन राज्यों में फिलहाल बर्ड फ्लू फ्लू है जो वो नहीं है वहां पर भी अलर्ट पर रहें। बर्ड फ्लू को लेकर सावधानी बरतने की अपील पीएम की तरफ से लोगों से की गई है। बर्ड फ्लू पर बोले पीएम नरेंद्र मोदी, बर्ड फ्लू से निपटने के लिए योजना बनाई है, जहां बर्ड फ्लू नहीं पहुंचा वहां सरकारें सतर्क रहें। साथ ही कहा कि बर्ड फ्लू को लेकर अफवाहें ना फैलें, जिन राज्यों में बर्ड फ्लू नहीं है वहां पर अलर्ट पर रहें। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि एकजुट प्रयास से ही मदद मिलेगी बर्ड फ्लू को लेकर। नौ राज्यों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। आपको बता दें कि जिसमें हिमाचल, दिल्ली, केरल, हरियाणा शामिल हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि जिन राज्यों में अभी बर्ड फ्लू नहीं पहुंचा है लेकिन वहां की सरकारें भी सतर्क रहें, क्योंकि एकजुट होने से ही, एकजुट प्रयास से ही मदद मिलेगी, ये पीएम की तरफ से कहा गया है। बड़ी और अहम जानकारी, बड़ी बातें पीएम के संबोधन की आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां कोरोना वैक्सीन को लेकर पीएम की तरफ से तमाम जानकारी दी गई। साथ ही साथ बर्ड फ्लू को लेकर भी उन्होंने सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स को वैक्सीन लगेगी, ये पीएम की तरफ से कहा गया। सबसे पहले ये कोरोना वॉरियर्स को लगेगी, उसके बाद फ्रंट लाइन वर्कर्स को कोरोना वैक्सीन मिलेगी। पीएम ने ये जानकारी दी। सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स को वैक्सीन लगेगी। आपको बता दें पीएम की तरफ से ये जानकारी दी गई है। हालांकि लगातार यही कहा जा रहा है कि सबसे पहले स्वास्थ्यकर्मियों, जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, फिर उनको वैक्सीन लगेगी। चार और वैक्सीन ऐसी हैं जिन पर काम चल रहा है, जिनको लेकर आगे की बैठक में रणनीति बनाई जाएगी, ये पीएम की तरफ से कहा गया। फ्रंटलाइन वर्कर्स को पहले चरण में ये वैक्सीन लगेगी। कोविन ऐप के जरिए भी रजिस्ट्रेशन करवाया जा सकता है। साथ ही साथ मॉनिटरिंग, जो रियल टाइम मॉनिटरिंग है उस पर भी नजरें बनी रहेंगी। सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स को ये वैक्सीन लगेगी, ये जानकारी पीएम की तरफ से एक बार फिर से दी गई है। लगातार सबको इंतजार था कि आखिर कोरोना वैक्सीन कब लगेगी। सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान शुरू होने वाला है देश में 16 जनवरी से। फ्रंटलाइन वर्कर्स को पहले चरण में वैक्सीन लगेगी, जिसका खर, जो पूरा खर्चा है वो केंद्र की तरफ से उठाया जाएगा। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं पीएम के संबोधन से जुड़ी, जिसमें उन्होंने कहा कि सबसे पहले कोरोना वॉरियर जो वॉरियर्स हैं उनको वैक्सीन लगेगी। बर्ड फ्लू को लेकर भी पीएम यहां पर बोलते नजर आए। बर्ड फ्लू को लेकर उन्होंने कहा कि नौ राज्यों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है, लेकिन जहां पर पुष्टि नहीं हुई है वहां की सरकारें भी सतर्क रहें, इसको लेकर काम किया जा रहा है, योजना पर काम किया जा रहा है। बर्ड फ्लू से निपटने के लिए योजना बनाई गई है। साथ ही उन्होंने लोगों से अपील की है कि वो एहतियात जो बरतने के लिए कहा गया है उनका पालन जरूर करें। बर्ड फ्लू को लेकर अफवाहें ना फैलाएं। जिन राज्यों में बर्ड फ्लू फिलहाल नहीं है वहां पर भी अलर्ट रहें। बर्ड फ्लू पर सावधानी बरतने की अपील लोगों से की गई है पीएम की तरफ से। बर्ड फ्लू पर पीएम मोदी ने कहा है कि जिन राज्यों में बर्ड फ्लू है वहां पर एहतियात बरती जाए और साथ ही साथ बर्ड फ्लू से निपटने के लिए योजना बनाई जा रही है, ये भी उनकी तरफ से कहा गया। और ये कहा गया है कि बर्ड फ्लू को लेकर अफवाहें ना फैले, इसका भी ध्यान रखा जाए। जिन राज्यों में बर्ड फ्लू नहीं है वहां भी अलर्ट पर रहें।